दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग, उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। आज की डेट में आपको किसी भी प्रोजेक्ट की वैल्यू बढ़ानी है तो उसमें अगर एक या दो में से में से कोई भी नाम है, एक एआई, एक होगा आपका क्रिप्टो करेंसी, मेटावर्स, तो उस प्रोजेक्ट की वैल्यू बढ़ जाती है। तो same goes for your site also. आप चाहते हैं अपनी साइट की और सिक्योरिटी बढ़ाना, आपका सिक्योरिटी भी बढ़ती है, और चाहते हैं कि मेटावर्स के थ्रू आपके जो भी यूज़र है वो लॉगिन कर पाए, सिक्योर कर पाए आपके प्रोजेक्ट में, तो कैसे करेंगे? अगर आपका प्रोजेक्ट किसी भी WordPress साइट पे है तो बेस उसका Wordpress है, मतलब आपका woocommerce हो सकता है, बडी प्रेस हो सकता है, या कोई भी साइट, तो चाहे आप कोई सी आर एम Wordpress के थ्रू दे रहे हो, तो कैसे, जैसे मैं लॉगिन पे सेक्शन पे यहाँ पे जाता हूँ, और मैं यहाँ पे चलो मैं एडमिन का लिंक डाल देता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे में यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है एडमिन पासवर्ड, जो बाय डिफॉल्ट में मैं सेव है इसलिए, और login with crypto wallet. तो मैं क्रिप्टो वॉलेट मेरे पे metamask है या बिनेंस वॉलेट हो गया, ट्रस्ट वॉलेट हो गया, किसी से भी, तो मैं metamask के थ्रू लॉगिन करता हूँ। और यहाँ पे मैंने लॉगिन किया, ठीक है, साइन इन किया, सक्सेसफुल मेरी लॉगिन हो गई मेरे एक अकाउंट में। यहाँ पे आप देख सकते हैं कैसे किया ये, कैसे आपका यूज़र भी ये सब कर सकता है। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो फर्स्ट हम अपने मेन एडमिन अकाउंट में लॉगिन कर लेते हैं। ये हमारा एडमिन अकाउंट है, ठीक है। तो बिना किसी देरी के अब मैं आपको जीरो से स्टार्टिंग से दिखाता हूँ कैसे आपको इसको पूरा करना है। तो हम डब्ल्यू ए लॉगिन की जो फाइल है इसको हमने यहाँ से डिलीट कर देते हैं, तो जिससे आपको स्टार्टिंग से सारे स्टेप्स पता चले। तो आपको इस तरह से आपके प्लगइन सेक्शन में आना है, ऐड न्यू पे जाना है, प्लगइन का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, वहाँ से आप ले सकते हैं। बाय the plugin की बाकी डिटेल्स में दिखा देता हूँ। W B membership management with blockchain authentication के लिए प्लगइन है, काफ़ी अच्छी प्लगइन है, आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया WordPress के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे जाना है, अब मैं जल्दी से उस फाइल को यहाँ से अपलोड कर देता हूँ प्लगइन को। तो यहाँ पे हमने इसको कर दिया, प्लगइन एक्टिवेटेड हो गई। यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन में जाना है, तो सेटिंग्स पे जाना है। तो मेरी कुछ बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स यहाँ से नहीं आई हुई, जैसे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आपको लॉगिन करके किसी स्पेसिफिक साइट पर रिडायरेक्ट करना है, अगर कोई इससे लॉगिन करता है, ठीक है, तो आप वो कर सकते हैं। पर ऐसे आप यूज़ करेंगे तो आप इसे यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो अपन को क्या करना है, अपन को एक प्रोजेक्ट आईडी जनरेट करनी है, ठीक है। तो इन्फोर साइट पे अपन को जाना है। यहाँ पे जाने के बाद आपको अपना साइनअप करना अकाउंट बेसिक साइनअप है। साइनअप करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पे एपीआई कीज़ लिखी होंगी, तो आपको जैसे माई फर्स्ट की देखिए बाय डिफ़ॉल्ट एपीआई की जनरेट हो जाती है, तो उस एपीआई की को आपको यहाँ से कॉपी कर लेना है। अदरवाइज़ यहाँ पे आप जाएंगे और कोई भी नई क्रिएट योर ओन एपीआई की पे क्लिक करके प्रोजेक्ट का नाम दे देंगे और आपकी एपीआई की जनरेट हो जाएगी। उस एपीआई की को आपको यहाँ पे डाल देना है और सेव पे क्लिक कर देना है। तो मेरी सभी सेटिंग्स हो चुकी है। अब मैं इसको लॉग आउट कर देता हूँ, ठीक है। मैं एग्जिस्टिंग अकाउंट नहीं, मैं एक नए अकाउंट की तरफ से साइनअप करूँगा। तो मुझे सपोज लॉगिन करना है, तो मेरा ऑलरेडी इसमें अकाउंट है वैसे तो, तो मैं गया और मैंने लॉगिन किया, तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन आया और मैं यहाँ से लॉगिन कर सकता हूँ, ठीक है। पर यूज़र फाउंड नहीं हुआ, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, रजिस्टर्ड करना पड़ेगा। तो अब यूज़र का रजिस्टर्ड का नाम क्या डालते हैं, तो हम यहाँ पे डाल देते हैं हैकर, ठीक है, और जो कोई भी एक हमें एक ईमेल एड्रेस डाल देते हैं, क्योंकि अब जो वेरिफिकेशन होगी वो हमारे metamask के थ्रू होगी, ना कि हमारे जीमेल के थ्रू। यहाँ पे हो गया। बाय डिफ़ॉल्ट आपका यूज़र रजिस्टर्ड कौन सा होता है, ठीक है, बाय डिफ़ॉल्ट आपका यूज़र रजिस्टर्ड होता है आपका कंट्रीब्यूटर। आपने सब्सक्राइबर कर रखा है या आपके में अगर woocommerce है कस्टमर है तो वो जो कोई भी आपने ऑप्शन सेलेक्ट कर रखा है वो यहाँ पर रजिस्टर्ड होगा। तो इस तरह से रजिस्टर्ड होने के बाद जो भी आपके साइट की फंक्शनलिटी है वो यूज़ कर सकता है और इसे लॉगिन कर सकता है। इस तरह से ब्लॉकचेन को आप इंटीग्रेटेड कर सकते हैं अपने wordpress के साथ। तो एक शॉर्ट सा यूज़फुल वीडियो था, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अगर लगा है तो लाइक से subscribe, see you in the next video. मिलते हैं अगले।
तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास रिक्वेस्ट आ चुकी है, हमने कंफर्म किया। यहाँ पे हमारे पास चैट है, हमें जो कुछ भी कुछ करना है हाँ वो हम इजीली भेज सकते हैं। मतलब एक फुल फ्लेज्ड आपको एक सिस्टम है। इस सिस्टम को सेटअप करने की कॉस्ट कितनी आएगी? Maximum three three to four thousand rupees. और आपको जैसा आप इस वीडियो को देख के सेटअप करते हैं तो ऑलमोस्ट फाइव हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। तो इस तरह से आप एक social media, social networking site को सेटअप कर सकते हैं। इसमें काफ़ी सारे फीचर्स हैं जो मैंने कवर भी नहीं करे। बेसिक ये ओवरव्यू था about how you can setup a social media network site, जिसको आप यूटिलाइज कर सकते हैं। इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस।